जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 मार्च और 20 मार्च 2021 के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, किस तरह के योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र के बारे में जानेंगे। चाहे वो शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, आपका कार्य क्षेत्र हो, नौकरी हो, व्यापार हो, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल सब्सक्राइबर का बटन है उसको आप दबा दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों के तिथि नक्षत्रों के बारे में जान लेते हैं। ये जो 19 मार्च का दिन है, शुक्रवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है जो सुबह तक ही रहेगी। कृतिका नक्षत्र रहेगा, विष्कम्भ नाम का योग है सुबह 11 बजे तक, उसके बाद प्रीति नाम का योग है। अब इस दिन जो चंद्रमा की स्थिति है वो वृषभ राशि में है, जहां राहु बैठे हैं। राहु और चंद्र की युति हो रही है। सूर्य मीन में है, शुक्र भी मीन में पहुंच चुके हैं। इसके अलावा इस दिन रवि योग बन रहा है और अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से बारह बजकर तिरपन मिनट तक। अब 20 मार्च का दिन बड़ा ही उत्तम दिन है। ये ये शनिवार का तो दिन है, सप्तमी तिथि रहेगी पूरा दिन और रोहिणी नक्षत्र रहेगा। अब इस दिन प्रीति नाम का योग तो है ही, लेकिन जो चार योग इस दिन बन रहे हैं वो इस दिन को बहुत महत्वपूर्ण बना रहे हैं। पहले तो चंद्रमा की स्थिति सुबह छह बजे तक वृषभ राशि में है, उसके बाद मिथुन राशि में चले जाएंगे तो राहु और चंद्र की युति भी टूट जाएगी। अब योगों की यदि बात की जाए तो जो सर्वश्रेष्ठ योग होते हैं वो इस दिन बन रहे हैं। द्विपुष्कर योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, रवि योग, यानी ये चार ऐसे योग हैं जो सबसे उत्तम माने जाते हैं किसी भी कार्य की सिद्धि के लिए, किसी भी काम को बनाने के लिए, नया काम शुरू करने के लिए, हर चीज़ के लिए ये योग सर्वश्रेष्ठ योग है। अब 20 मार्च का दिन इसलिए बहुत ही विशेष हो जाता है। अभिजीत मुहूर्त की कोई ज़रूरत नहीं है, पूरा दिन बहुत ही मंगलमय रहेगा। अब यहाँ तुला राशि के लोगों के लिए दो दिन कैसे रहेंगे, तो पहले 19 मार्च की बात कर लेते हैं। इस दिन चंद्र राहु की युति भी है, तो थोड़ी सी सावधानी इस दिन ज़रूर रखनी होगी। एक तो अपने ऑफिस में किसी भी व्यक्ति से जब आप बात करते हैं तो ध्यान रखें, अनबन हो सकती है, तो बातों को तोल कर बोलें।
पहले सोचें और तब बोलें, ताकि किसी भी तरह की अनबन आपसे ना हो, किसी भी तरह की फालतू बहस में आप ना पड़ें। अब कार्य क्षेत्र में काम का प्रेशर ज़्यादा रहेगा, काम ज़्यादा रह सकता है इस दिन। आपको अपने लिए एक टाइम टेबल बनाकर चलें कि आप किस तरह से अपने काम को पूरा कर सकते हैं, क्योंकि आपको अपना काम पूरा करना है। और देखिए, जिस चीज़ के लिए आप ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, अगर ऐसी कुछ चीज़ है तो धैर्य बनाकर रखें, सभी काम पूरे होंगे, सभी चीज़ें ठीक रहेंगी। इस दौरान स्वास्थ्य का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि राहु साथ में बैठा हुआ है। लेकिन आपका जो पारिवारिक जीवन है वो अच्छा रहेगा, परिवार के साथ अच्छा समय आप बिताएंगे, प्रेम जीवन भी आपका अच्छा रहेगा, घर में एक दूसरे के साथ मिलकर रहेंगे। और इस तरफ देखिए, आपको अपने परिवार की तरफ से कोई व्यावसायिक प्रस्ताव मिल सकता है। अगर आपका कोई फैमिली बिजनेस है तो वहाँ से कुछ प्रस्ताव मिल सकता है, या कोई रिश्तेदार को आपसे कुछ प्रस्ताव आपके सामने रख सकता है। जो भी डिसीज़न लेना है, जो भी आपको करना है, काफ़ी सोच समझ कर करें। पहले सोचें कि आप क्या करना चाहते हैं, जल्दबाजी में कोई भी निर्णय ना लें, क्योंकि जल्दबाजी में निर्णय लेना काफ़ी मुश्किल होगा, क्योंकि आप अगर एक बार इस काम में आप अंदर चले जाते हैं, घुस जाते हैं, तो फिर उसे छोड़ना मुश्किल हो सकता है। अब कुछ फ़ायदे भी होंगे, कुछ सावधानियां हैं। तो 19 मार्च का दिन, एक तो आपकी जो कामकाज की योजनाएं आपने बनाई हैं वो सफल होंगी। किसी नए काम का जोखिम लेना है तो 20 मार्च को लें, इस दिन ना लें। अगर आप किसी चीज़ को लेकर दुविधा में हैं, काम करने को लेकर या पारिवारिक कुछ जिम्मेदारी, परिवार की कुछ बातों को लेकर कोई भी दुविधा अगर है, तो पहले निश्चिंत हो जाएं कि आपको करना क्या है, तब उस तरफ आप चलें, तब आप सही तरीके से उस काम को अंजाम दे पाएंगे। अब 20 मार्च की बात कर लेते हैं, क्योंकि चार चार महायोग बन रहे हैं, तो ऐसे में तो ये जो दिन है काफ़ी, बहुत ही, काफ़ी नहीं बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है। आपके कार्य क्षेत्र में नौकरी करते हैं, बिजनेस करते हैं, दुकानदारी करते हैं, तो ज़बरदस्त लाभ के योग बन, बन रहे हैं। और साथ में कुछ लोगों के लिए यात्राओं का योग भी है, और ये यात्राएं आपकी इनकम को बढ़ाएंगी, इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है। ज़्यादातर कामों में आपको सफलता मिलने का योग है, ज़्यादातर कामों में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी धंधे के लिहाज से भी ये दिन बहुत अनुकूल रहेगा, हर जगह आप कामयाबी देख पाएंगे। अब यहाँ आपके फ़ायदे के योग बहुत अधिक हैं, बस किसी भी तरह का कोई भी आलस नहीं करना है, आलस को त्यागना है आपको। आलस की वजह से परेशानी हो सकती है। किसी खास इंसान को अगर अपने मन की बातें आप बताना चाहते थे तो आप बता सकते हैं। आपके मन की बातें बताकर आप कुछ अच्छा ही कर पाएंगे। अब संतान की तरफ से भी आपको कुछ अच्छी खबरें मिल सकती हैं।
आप खुद पर ज़्यादा ध्यान देंगे, खुद की बातों को महत्व भी देंगे, अपने जीवन साथी के साथ मिलकर भविष्य के लिए कुछ अच्छी योजनाएं बनाएंगे, तो ये कई तरह से आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। अब अगर आप कोई रिस्क लेना चाहते थे, कहीं पैसा इन्वेस्टमेंट करना, कहीं निवेश करना, कार्य को बढ़ावा देना, तो वो आप 20 मार्च के दिन करें। कोई ज़मीन का सौदा करना, गाड़ी खरीदना, तो 20 मार्च के दिन करें, क्योंकि इन योगों का प्रभाव बड़ा शुभ रहेगा आपके लिए, बहुत ही शुभ 20 मार्च का दिन। प्रेम जीवन के लिए मिला जुला समय रहेगा। प्रेम जीवन आप कुछ अगर परेशानियां चल रही थी तो वो उन्हें दूर करने का आप प्रयास करें, मिला जुला समय ये आपके लिए रहेगा। और किसी अपने, अगर आप अपने घर से दूर रहते हैं तो अपने घर से आप घर पर जाना चाहेंगे या घर परिवार के लोगों से फ़ोन पर जुड़े रहेंगे तो आपके मन को काफ़ी शांति भी मिलेगी। लेकिन एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि सुस्ती नहीं आनी चाहिए, सुस्ती को दूर आपको करना होगा। अब यहाँ देखिए जो चंद्रमा है उनकी जो बदलाव है वो मिथुन राशि में हो चुका है और यहाँ जो राहु और शुक्र शनि, राहु और चंद्र की युति टूटी है, इसका बेनिफिट भी इस दिन देखने को मिलेगा। योगों का तो होगा ही, सर्वार्थ सिद्धि योग सभी कामों को सिद्ध कराता है, द्विपुष्कर योग दो गुना लाभ की प्राप्ति कराता है। तो सभी योग मिलकर आपके कामकाज में बढ़ोतरी कराएंगे, बस आपको मेहनत करनी है। अब विद्यार्थियों के लिए अगर इन दोनों दिनों को देखें तो 19 मार्च का दिन आपको थोड़ी सी परेशान कर सकता है, मन पढ़ाई में ना लगे, मन इधर उधर भटकने लगे, क्योंकि मन के स्वामी ही चंद्रदेव हैं, राहु से पीड़ित हैं। लेकिन 20 मार्च का दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा, आप पढ़ाई की तरफ ज़्यादा ध्यान केंद्रित कर पाएंगे और आपको करना चाहिए। इसके लिए आप मेडिटेशन कर सकते हैं ताकि अपनी पढ़ाई को ज़्यादा महत्व दे सकें, अपनी पढ़ाई के ऊपर ज़्यादा ध्यान रख सकें। आपको उपाय की बताएं अगर, तो उपाय के लिए आप देखिए एक मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा पानी भरकर अपनी छत पर रखें, बालकनी में रखें, ताकि जो पक्षी हैं वो उस पानी को पी सकें और उसका पुण्य आपको प्राप्त होगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।